सरहद पार पाकिस्तान की नापाक हरकतों की वजह से घाटी में हालात सामान्य नहीं हो पा रहे हैं। जानकारी के मुताबिक जम्मू कश्मीर के शोपियां जिले में सुबह सुरक्षा बलों की आतंकियों से मुठभेड़ हो गई, जिसमें सुरक्षा बलों ने तीन आतंकियों को मार गिराया है। शोपियां के मुजमार्ग इलाके में हुई मुठभेड़ की जानकारी एडीजीपी कश्मीर ने ट्वीट कर दी है। उन्होंने ट्वीट के माध्यम से लिखा कि लश्कर तैयबा आतंकी संगठन से जुड़े तीन आतंकवादी मारे गए हैं। मारे गए तीन आतंकियों में से दो की पहचान शोपियां के लतीफ लोन और अनंतनाग के उमर नजीर के रूप में हुई है। पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि आतंकवादियों की मौजूदगी की खुफिया जानकारी मिलने के बाद सुरक्षा बलों ने शोपियां के जैनपुरा इलाके के मुजमार्ग में घेराबंदी कर तलाश अभियान शुरू किया था, जिसके बाद आतंकियों ने गोलीबारी शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई में सेना ने तीनों आतंकियों को ढेर कर दिया। बता दें कि लतीफ लोन एक कश्मीरी पंडित पुराण कृष्ण भट्ट की हत्या और उमर नजीर नेपाल के तिल बहादुर थापा की हत्या में शामिल था। इन आतंकियों के पास से एक ए के फोर्टी सेवन राइफल और दो पिस्तौल बरामद हुई हैं। जानकारी के मुताबिक मुठभेड़ 20 दिसंबर को शोपियां के मुजमार्ग इलाके के जैनपोरा में सुबह करीब चार बजे हुई थी। जम्मू कश्मीर पुलिस समेत राष्ट्रीय राइफल्स और सीआरपीएफ को इस काम पर तैनात किया गया था।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.